So a great day to save lives, so a great day to discuss some clinical conditions too. So आइए शुरू करते हैं Carcinoid Syndrome. सेम पैटर्न जैसे अब तक के टॉपिक डिस्कस करें, बाकी अमीनो एसिड मेटाबॉलिज्म की लिंक नीचे दी है, सब्सक्राइब ना किया हो तो कर दें, दोस्तों के साथ शेयर करें और अगर किसी ग्रुप में ना जुड़े हो तो जुड़ सकते हैं। सो बेसिकली Carcinoid Syndrome पे बात करेंगे तो Carcinoid Syndrome, carcinoid tumour, argentaffinoma, ये सब चीज़ें क्या है, एक ही चीज़ है। बेसिकली क्या होता है कि अब आपको वापस इससे याद रखना है, वर्ड के थ्रू हम जाएंगे। सो क्या होता है कि जो Serotonin है वो बेसिकली आपका अर्जेंटाफिन सेल्स प्रोड्यूस करते हैं जीआईटी के, पर जब ये सेल अनकंट्रोल्ड ग्रोथ होती है इनकी, तो ट्यूमर हम इसीलिए बुलाते हैं जब अनकंट्रोल्ड ग्रोथ हो तो जो ट्यूमर मिलता है वो मिलता है अर्जेंटाफिनोमास, जो आपको इस इमेज में दिख सकता है। सो ट्यूमर हमें मिल गया। अब क्या होता है कि Tryptophan से Serotonin बनने का, ये अगेन मेटाबॉलिज्म में पढ़ाया है, Tryptophan बनाता है आपका Serotonin, ये यहाँ पे Tryptophan फाइव हाइड्रोक्सी, फिर फाइव हाइड्रोक्सी ट्रिप्टामाइन जो कि आपका Serotonin है। सो नॉर्मली ये जो पाथवे है ये कितना होता है, सिर्फ वन परसेंट, और जो Tryptophan का दूसरा पाथवे है वो जाता है एन ए डी प्लस और उसके बाकी फेट्स होते हैं वो हमने डिटेल में बताया है। सो अब क्या हो रहा है कि आपका जो वन परसेंट Tryptophan यूटिलाइज होता था वो अब इस कंडीशन में सिक्सटी परसेंट जो है वो Serotonin बनाने में ही जा रहा है। सो Serotonin का प्रोडक्शन बढ़ जाएगा, तो सिक्सटी परसेंट वहां चले गया, तो ये बाकी लोग देखते रह गए, तो बेसिकली इसका सिंथेसिस कम हो जाएगा। तो जो क्लिनिकल सिम्टम आएंगे वो दो कारणों से आएंगे, एक तो Serotonin के बढ़ने के कारण और एक एन ए डी प्लस के कम होने के कारण। तब आपको क्लिनिकल सिम्टम याद करने में कोई दिक्कत नहीं होगी। सो अब इनके कम होने के कारण क्या आएगा, नायासिन डेफिशिएंसी के कारण होता है पेलाग्रा, जो कि एक अपने आप में एक अलग डिसीज हो जाती है। सो पेलाग्रा आएगा। और इसके अलावा अब हम देखेंगे Serotonin बढ़ने के कारण क्या सिम्टम्स आते हैं। So clinical features due to increase serotonin. So अब इसमें आपको क्या याद रखना है, Serotonin जो है क्या इंपॉर्टेंस है, उसका क्या फंक्शन है, उसी के कारण से फीचर आएंगे। तो Serotonin वेजोकॉन्स्ट्रिक्टर होता है, आपको पता है, और स्मूथ मसल का कॉन्ट्रेक्शन कराता है। सो फिर ये चीज आपकी रेस्पिरेटरी में अफेक्ट करेगी और ब्रोंकोस्पाज्म होगा, वीजिंग होगी, ठीक है। फिर जीआईटी में मोटिलिटी कराता है तो मोटिलिटी अब बढ़ जाएगी, डायरिया होगा, पेलाग्रा आपको पता है। टेकिकाइनिन का सिंथेसिस बढ़ जाएगा जिसके कारण फ्लशिंग होगी। नहीं तो आप यूजुअली सोचेंगे कि वेजोकॉन्स्ट्रिक्टर है तो फ्लशिंग कैसे हो सकती है, वेजोडायलेटर है क्या? नहीं, वेजोकॉन्स्ट्रिक्टर ही है, बट टेकिकाइनिन का सिंथेसिस होने लगता है, इसलिए फ्लशिंग पाई जाती है Carcinoid Tumor में। फिर ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करना इसका नॉर्मल फंक्शन है, अब फ्लक्चुएंट हो जाएगा ब्लड प्रेशर क्योंकि Serotonin बढ़ चुका है। और एक स्पेशल कंडीशन दिखी गई है ट्राइकस्पिड इनसफिशिएंसी। तो जैसे एक ट्यूमर होता है जो कि काफी सारी एरिया में फैल सकता है, ये भी काफी सारी एरिया में फैल सकता है, जीआईटी, लिवर, रेस्पिरेटरी और कार्डियोवास्कुलर। सो अगर मैं आपसे कहूँ तो ये इसका समअप है, आप देख सकते हैं रेस्पिरेटरी वीजिंग, स्किन में आप क्यूटेनियस फ्लशेस याद रख सकते हैं।
फाइब्रोसिस करा देगा, जीआईटी में डायरिया आप याद रख सकते हैं, लिवर में हेपेटोमेगली और हार्ट में हमने देखा जैसे हम याद रख सकते हैं tricuspid insufficiency. So I hope इससे आपको सारे क्लिनिकल फीचर्स क्लियर हो गए हों। अब हम बात करते हैं डायग्नोसिस की। तो डायग्नोसिस का है हाई फाइव एच आई ए ए। ये क्या होता है? बेसिकली उसी वीडियो में आपको बताया था कि फाइव हाइड्रोक्सी ट्रिप्टामिन आगे चल के five hydroxy indole acetic acid बनाएगा। सो अब ये ज़्यादा तो ये भी ज़्यादा। So basically high this five H I A A, normally इसकी वैल्यू है फाइव मिलीग्राम पर डे से कम, कार्सिनॉइड में देखने को मिलती है five hundred milligram per day. So इससे आप बॉर्डर लाइन क्या कब ज़्यादा होगा इसका आप अंदाज़ा लगा सकते हैं। फिर एक इंपॉर्टेंट कंडीशन है कि जब किसी पेशेंट की टेस्ट हो रही हो सो उसने इंश्योर करे कि बनाना या टोमेटो ना खाया हो, क्योंकि ये यूरिन में फाइव एच आई ए का कंसंट्रेशन बढ़ा देते हैं। सो, इसका डायग्नोसिस भी काफ़ी आसान हो गया। अब आपको ट्रीट करना है तो see treatment is basically pharmacology part. वो डिटेल में ऑक्ट्रियोटाइड क्या होता है, टेलोट्रिस्टेट बेसिकली ड्रग्स होती हैं जो कि सब इसके एक्शन को एंटागोनाइज करती हैं, सो वो फार्मा में आएगा। सो ऑक्ट्रियोटाइड, टेलोट्रिस्टेट और जैसे सारे ट्यूमर्स के साथ होता है surgical resection. So I hope कि इससे आपको जब भी आप दो बार में एक बार में अगली बार आप टू एक्स पे वीडियो देखेंगे या जब भी आप देखेंगे सो पूरा Serotonin से रिलेटेड Carcinoid Syndrome आपको ऑन टिप्स हो जाएगा। सो, अब टाइम है असेसमेंट का। नीचे कमेंट्स में बता दीजिए कि वेसो कंस्ट्रिक्टर होते हुए भी फ्लशिंग कैसे हो रही है, क्या चीज़ बढ़ती है, उसका कमेंट कर दीजिए। सो वीडियो को ज़रूर अपने दोस्तों तक शेयर करें, मुझसे आप कनेक्ट कर सकते हैं इन सब प्लेटफॉर्म पे, और लर्निंग बनाए रखिए। Thank you, stay safe, stay healthy.